Hello everyone, welcome to my YouTube channel AkhilPriya classes. This is Priyanka Akhilesh Dikshit और आज हम करने जा रहे हैं class 8th के chapter cubes and cube roots का एक्सरसाइज 7.1 का question number third. As we have discussed the uh, question number 1 and question number 2 in our previous videos. So आज हम करने जा रहे हैं क्वेश्चन 3. सो, देखते हैं क्वेश्चन 3 क्या है। क्वेश्चन 3 है कि find the smallest number by which each of the following numbers must be divided to obtain a perfect cube. तो हमें ये देख करना है कि जो गिवन नंबर है हमारे पार्ट्स में, इसका मतलब है वो परफेक्ट क्यूब नहीं है। हमें ऐसा कोई स्मॉलेस्ट नंबर ढूंढना है, फाइंड आउट करना है जिसको हम अगर डिवाइड करते हैं अपने गिवन नंबर से तो वो एक परफेक्ट क्यूब बनता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हमारा फर्स्ट पार्ट है 81। सो, सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा सॉल्यूशन में, हमें करना पड़ेगा 81 का प्राइम फैक्टराइजेशन। तो हम इसका प्राइम फैक्टराइजेशन स्टार्ट करते हैं। सो थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, थ्री थ्री जा वन, सो थ्री ये आ गया। तो हमारे पास जो फैक्टर्स हैं वो निकल के आ गए three cross three cross three cross three. तो हमारे पास ये फैक्टर्स निकल के आ गए। अब हमें हमारा सेकंड स्टेप क्या है कि हमें बनाना है ट्रिपलेट्स। सो जब हम ट्रिपलेट्स बनाएंगे तो हमारे पास एक्स्ट्रा क्या है, 3। मल्टीप्लाई वाले में हमारे पास क्या होता था, कम होता था 1, एक नंबर कम होता था। अब डिवाइड वाले में हमारे पास क्या है, एक नंबर जो है एक्स्ट्रा है। सो 3 जो है सबसे स्मॉलेस्ट नंबर है, 3 इज द स्मॉलेस्ट नंबर जिसको अगर हम नंबर, गिवन नंबर से मल्टीप्लाई, डिवाइड करेंगे, 3 is the smallest number by which if we divide the number तो हमें जो है परफेक्ट स्क्वायर, क्यूब मिल जाएगा। सो 3 जो है सबसे स्मॉलेस्ट नंबर है जिसको अगर हम अपने नंबर गिवन नंबर 81 से डिवाइड करते हैं तो हमें क्या मिल जाएगा, परफेक्ट क्यूब मिल जाएगा। तो ये हमारा पहले पार्ट का सॉल्यूशन है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं सेकंड पार्ट का solution. So our second part is 128। तो 128 का हमें प्राइम फैक्टराइजेशन करना है। तो 128 का प्राइम फैक्टराइजेशन 2 से हम करेंगे इसको, तो हमारे पास आ जाएगा 64, 2 को अगेन ये डिवाइड होगा 32, 16, 2 8, 2 4, 2 2 जा 4 एंड 2 1 जा 2। तो हमारे पास अगर हम इसमें ट्रिपलेट्स बनाना चाहें, जो हमारे पास फैक्टर्स आए हैं, तो आप देख सकते हैं कि हमारे पास 2 के जो है दो जो है ट्रिपलेट्स बन रहे हैं, एक नंबर जो एक्स्ट्रा है यानी कि 2। तो हमें पता चल गया कि अगर हम इस 2 से डिवाइड कर देंगे हमारे गिवन नंबर को तो हमारा 128 जो है एक परफेक्ट क्यूब बन जाएगा। सो, हमारे पास 2 जो है सबसे स्मॉलेस्ट नंबर है जिसको हम 128 से डिवाइड करके एक परफेक्ट क्यूब जो है हम ऑब्टेन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा नेक्स्ट पार्ट।
सो, हमारा जो थर्ड पार्ट है वो है 135 तो उसके भी हम क्या करेंगे? प्राइम फैक्टराइजेशन निकाल लेंगे। तो 135 का प्राइम फैक्टराइजेशन तो ये हो जाएगा थ्री से डिवाइड। सो आ गया हमारे पास 45 थ्री और हमारे पास फिर आ जाएगा 15 फिर अगेन ये फाइव से चला जाएगा तो फाइव वन जा फाइव। तो हमारे पास आप देख सकते हैं थ्री के ट्रिपलेट्स तो बन रहे हैं, लेकिन फाइव जो है वो एक एक्स्ट्रा नंबर है। So five is the smallest number okay जिससे अगर हम अपने नंबर गिवन को, जो हमें गिवन नंबर है यानी कि 135 उसको अगर हम डिवाइड करेंगे तो एक परफेक्ट क्यूब मिल जाएगा। सो, हमारा फोर्थ पार्ट है 192 सो 192 जैसे हम अब तक अभी हर से क्वेश्चन में करते आए हैं 192 को भी हम क्या करेंगे प्राइम फैक्टराइज तो ये कर हो जाएगा टू से डिवाइड। सो ये हो गया 296 so we get four one यानी कि फोर्टी एट और फिर हमारे पास आ जाएगा ट्वेंटी फोर फिर हमारे पास आ जाएगा ट्वेल्व फिर आता है सिक्स देन हमारे पास आ जाएगा थ्री। सो यहाँ से आप देख सकते हैं कि हमारे जो ट्रिपलेट्स बन रहे हैं टू के बन रहे हैं। हमारे पास जो एक एक्स्ट्रा नंबर है यानी कि वो क्या है थ्री। सो थ्री जो है वो सबसे स्मॉलेस्ट नंबर है जिसको अगर हम डिवाइड करते हैं 192 से तो हमारे पास क्या है एक परफेक्ट क्यूब मिल जाएगा। सो, चलिए करते हैं हमारा लास्ट पार्ट। तो इसी तरह हमारा जो लास्ट पार्ट है वो है सेवन ज़ीरो फोर। तो सेवन ज़ीरो फोर के हमें क्या करना है प्राइम फैक्टराइजेशन, ये डिवाइड हो जाएगा टू से। सो हमारे पास आ जाएगा three one five two three fifty two, फिर अगेन हो जाएगा one seven and six. So ये अगेन जो है eight and eight, so forty four, so again twenty two, again we have eleven, so eleven one जा इलेवन। तो हमारे पास जो है आप देख सकते हैं कि ट्रिपलेट्स जो है वो टू टू के बन रहे हैं। सिंगल टर्म जो हमारे पास रह रही है वो इलेवन है। So eleven is the smallest number. If we divide the number seven zero four by eleven we get a perfect cube. So ये हमारा जो क्वेश्चन थ्री था उसके हमने सॉल्यूशंस जो हैं उसको कर लिया है। आई थिंक आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी, आपको समझ आ गया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, कमेंट करके अपनी क्यूरीज बताइए और सजेशंस दे सकते हैं। आप बता सकते हैं, ड्रॉप कर सकते हैं कमेंट में कि आप कौन सा टॉपिक जो है मुझसे समझना चाहते हैं। Thank you for watching this video.